मौसम अपडेट के इस खास वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, बंगाल की खाड़ी से उठा भीषण चक्रवाती तूफान यास का खतरा अब उत्तरप्रदेश, राजस्थान, झारखंड और बिहार पर भी मंडराने लगा है। मौसम विभाग के मुताबिक तूफान यास 26 मई को बंगाल और उड़ीसा के तट से टकराएगा। इससे निपटने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने समीक्षा बैठक भी की है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक निवेदन रहेगा कि इस वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहें और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि अन्य लोगों को भी इसकी जानकारी मिल जाए। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने बताया कि चक्रवाती तूफान यास दीघा समुद्र तट से साढ़े छह सौ किलोमीटर दूर है। मौसम विभाग ने सोमवार को तूफान की तस्वीर जारी कर कहा है कि इस वक्त की यह उड़ीसा के पारादीप से 540 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में है। धीरे धीरे बंगाल की ओर बढ़ेगा। उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ते हुए मंगलवार तक भारी चक्रवात तूफान में तब्दील होगा और बुधवार सुबह तक यह बेहद भयंकर हो जाएगा। यह तूफान 26 मई की दोपहर तक ओडिशा, पश्चिम बंगाल के तट से टकराएगा। यह एक बहुत ही भीषण चक्रवाती तूफान होगा जिसमें 155 से 165 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेगी। ताज़ा जानकारी के मुताबिक यह तूफान दबाव वाले क्षेत्र के उत्तर पूर्वी भारत की ओर बढ़ने लगा है और अगले 24 घंटों के दौरान बहुत ही गंभीर चक्रवात में बदल सकता है। ऐसे में इस गंभीर तूफान का प्रभाव उत्तर भारत के ज़्यादा राज्यों में पड़ सकता है, जिसके चलते बिहार, दिल्ली, यूपी, राजस्थान सहित अधिकतर राज्यों में एक बार फिर से मौसम बिगड़ेगा। मौसम विभाग ने उत्तरप्रदेश के 27 जिलों में 24 से 28 मई के बीच तूफान की चेतावनी दी है। रविवार को इसके लिए संबंधित जिला के लोगों को अलर्ट रहने को कहा है। इसके साथ ही जिला कलेक्टरों को जरूरी तैयारियां करने के निर्देश दे दिए गए हैं। आपको बता दें कि विभाग की ओर से प्रदेश के मुरादाबाद, बिजनौर, अमरोहा, संभल, बदायूं, कासमगंज, बहराइच, बाराबंका, गोंडा, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, अयोध्या, अमेठी, सुल्तानपुर, जौनपुर, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर, बलिया, देवरिया, संत कबीर नगर, महाराजगंज और कुशीनगर जिलों में रेड अलर्ट घोषित किया गया है। विभाग का कहना है कि चक्रवात यास का असर 28 मई से पहले बिहार और पूर्वी उत्तरप्रदेश में दिखेगा। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि इसका असर वाराणसी और आसपास के जिलों के साथ ही गोरखपुर, प्रयागराज और लखनऊ तक दिख सकता है। जैसे जैसे यह पश्चिम की ओर बढ़ेगा, इसका असर कम होता जाएगा। वहीं इस तूफान के प्रभाव से झारखंड भी अछूता नहीं रहेगा। मौसम विभाग ने यास तूफान को लेकर भी झारखंड में अलर्ट जारी किया है। इस खतरे को देखते हुए एनडीआरएफ की 9 बटालियन को अलर्ट मोड पर रखा गया है। किसी भी आपदा से निपटने के लिए टीम को पूरी तरह से तैयार रहने को कहा गया है। बता दें कि एनडीआरएफ की बिहार और झारखंड में कुल 14 टीमें हैं, जिनमें से 5 टीमों ने अभी से बंगाल में मोर्चा संभाल रखा है। साथ ही इनमें से और 5 टीम आज दोपहर तक रांची पहुंची, जो उड़ीसा और झारखंड में तैनात की गई हैं।
आज से धनबाद और पड़ोसी जिलों में तूफान यास का असर शुरू हो जाएगा। मौसम विभाग ने रांची ने इसकी जानकारी दी है। झारखंड में 25 से 28 मई तक मूसलाधार बारिश के आसार बने हुए हैं। विभाग ने 25 से 28 मई के बीच पूरे झारखंड में आंधी के साथ मूसलाधार बारिश और वज्रपात होने की चेतावनी जारी की है। उधर तूफान के मद्देनजर पूर्व रेलवे ने भी 24 से 29 मई तक के लिए 25 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको मौसम अपडेट्स सभी बता दी गई हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।